और अब जो बात है कि आप जानते हैं कि कई चीजों पर जो हम लोगों ने प्रतिबंद पहले से लगाया था तो अब उसको देखते हुए अब जो आप निर्ने हो गया है कि जो पावंजियों के बारे में कि स्कूल, पॉलेज, कोचिंग संस्थान एब अन्य सेक्टरिक रही है तो अब इसको 15 मई तक बंद रहे और इस अब जिने में राश्करकार के विध्याले द्वारा किसी भी तरह की परिक्षाएं भी नहीं ली जाएंगे तो इस तरह से ये कर दिया गया 15 मई तक का फिर सभी सिनेमा हॉल, मॉल, क्लब, जिन, पार्क एबं उप्यान को प बंद करने का जुन्द ने लिया इस तब 15 मई तक के लिए अभी का फैसला है और उसके बाद जो हमारे जो सरकारी और घर सरकारी कारियाले अब उसके बारे उन्हें काल बंद ने लिया गया है इसको पांच वजे तक रखा जाएगा पांच वजे बंद और आप जानते हैं सब्सक्राइब इस परसेंट लोगों को एक दिन में काम करने के लिए कहा गिया है नहीं जैसे हेल्थ वजे तक पांच वजे तक कर कर दिया गया है और प्रती दिन रात्री मों, नौ बजे तसे लेकर के शुबह पांच वजे तर नाइट कर्फ्या लागू रहेगा। सामते राप्च में नौ बजे से लेकर के सुबह के पांच वजे तक यह कि उप्धेर्न हो गया है। और सभी दुकाने, फृस्थाम, बल, करणों सब्जी दुकाने, बंडी, तथा मांग से उमस्थी की दुकाने, अब साम जो 7 बजे तक रखे ते खुला उन्हों को, अब 7 बजे के बजाय एक घंटा कम करके 6 बजे तक उन्हों अब खुला रहेगा, 6 बजे के बागों खुला तक सबसे खोलना है या नहीं है कि सुबह कब शोलना हो लेकिन उनको 6 तक रखना चो और इसके बार जो रेस्टोरेंट है, धाबा है, बोजनाले में बैट कर खाना पुतिबंधित रहेगा, इन सब जग्धों करें, लेकिन ओम डेलिवरी एवं टेक अवे सर्विस का संचालम, नौ बजे रात परी तक हो, नौ बजे रात तक उस सब दों कहां पहुंचाना हो, कोई वहां से ले अब जो जितने भी सभी धार्मी के स्थाम को थे, वो जो 30 अप्रिल तक बंद थे, जो हम लोग ने पहले टाय किया था इसके मामले में, सभी प्रकार के सब धर्मों के सब अस्थलों को जो किया गया था, 30 अप्रिल तक उसको पढ़ा करके 15 मई 2021 तक बंद रखने का ही फैसल किया था, सार्जनिक इस्थलों पर किसी भी प्रकार के आयोजन पर सरकारी और मीजी पर दोख रहेगी, लेकिन जो दफन है या दास अंसकार या पूजा है उस पर ये लागू नहीं है, वो तो सभाविक चीज है, कि दफन हो, दास अंसकार हो, विवा हो, उस्त्राद हो, इ पर किसी भी प्रकार के आयोजन पर सरकारी और मीजी पर रोक रहेगी, अब जो कुछ भी पहले हम लोगों ने दफन दास अंसकार, साधी, इवा, ये सब सब के लिए जो किया गया था, और स्ट्राद के कारिक्रम के लिए, तो उसमें जो हम लोगों ने किया हुआ था पहले जो भी करेंगे दफन और दास अंसकार के लिए पचास सक या गया था पहले, अब उसको घटा करके पचीछ है, और साधी और साध का कारिकरन था, इसके ज्यए 200 व्यक्तियों सक या गया था, अब उसको घटा करके, आज मिरने लिया गया कि 100 व्यक्ति से आगे मत पढ़ाई कि जितना केजी से फैल रहा है और इन ही को कुछ मालूम नहीं है इसका बहुत रुपसान होगा इसलिए इन दोनों के बारे में यवी निर ने लिया गया है और इसके बाद दिन के समय भीड भाड भरे इलाके एंग सब्जी मंडी में भीड में कमी करने के लिए जिला पताधि सब्जी मंडीयों को सिल्खिलेवार ठंग से स्टैगर्ड मैनर नए स्थलों पर फूलने की वस्ता करें वहां पर नहीं जहां है उट भीड होती है अलग जगह पर उनको सुमिश्चित कराएंगे कि आप यहां पर फूलिए यहां पर रहें एक यह भी विवस्ता करने का किय और जिला प्रिसासन गौरा आप शेक्तान का नगर चित्रों एवं प्रखंड मुख्यालियों में धारा एक्षो चवारीस का प्रियूग कर अनावस्यट भीड को नियंत्रित करने हो ति नियवानुसार वो कारवाई करेंगे यानि एक तम पिल्कुल एक्सो चवारीस लाग जो जिरने हो गया है इसकी जानकारी हम लोगों ने दे दिये और यह सब जो है जितने पुतिबंद लगाये गहें इसके अलावे जैसे आवस्यक्त सेवाओं पर किसी प्रिकार का पुतिबंद नहीं है जैसे परिवहत, बैंकिंग, डाग, स्वास्त यहों इससे संबंदित स जिवाओं, फाय, पुलिस, एंबुलिन्स आधी पर किसी प्रिकार का पुतिबंद नहीं छूट रहेगी और यह कॉमर्स की कतिविदियों, कतिविदियां उसे संबंदित पुतिस्थान भी इस प्रिकार का पुतिबंद रहेंगे, अंतर जिला एवं अंतर राज्जिये सार पाकी सब चियों के बारे में बता दिया गया है, कारियाले के बारे में, कुकान के बारे में, किन-किन चियों को तबंदित करना है, किसी पुला रखना है, कितने बजे तक चलेगा, कारियाले कितने बजे तक चलेंगे, और रात में नौ बजे से ले करके सुबह पात दे सकत तो हम लोगों ने अभी ये किया है और जैसा कि मैंने सुरू में कहा कि हम लोगों ने इसके लिए इतनी विश्क्रित रूप से आठ चर्चा की है और सब लोगों का जो सुधाव कल भी आया सब को देखते हुए सब लोगों को इस सुधाव दिया है लेगिन मैं पुना तोरा कर इस बाद कर कह देता हूं कि लोगों के जाच के लिए जो वैक्सिनेशन के लिए इलाज के लिए यह पूरे तौर पर अतिक से भी और किसी भी प्रकार का दवा का या उक्सिजन का कोई दिक्कत में आएगी इसके लिए सब तरह के प्रबंद का इस किने सब लोग है शिकिस्ता चुड़ेगे सब लोग उनको जैसा पहले कह दिया गया है हम लोग एक महीने का और अत्रिक उनकोतन काम को देंगे यह सब दे लिया है लेकिन एक एक चीज़ को निरंत नजर रखी जाएगे हर प्रकार से और अस्पतालों के संख्या पढ़ाना बेड्स की संख्या बढ़ाना यह सब के लिए पूरा का पूरी पूरी बाप्चित चीगे है ताकि इस तरह से इस बार का द्रिस्ट से है हम लोग को पूरा का पूरा हर तरह का प्रतिबंद करना होगा यह भी आज़ पूरे तोर पर बाचित हो गई तो यही हैं मुप्रूप